बिना दूध, बिना मावा, सिर्फ दो कप मिल्क पाउडर से आज बनाएँगे एक किलो बर्फ़ी, वो भी बिल्कुल हलवाई जैसी। सो हेलो एवरीवन, जय श्री महाकाल। मैं हूँ निकिता त्यागी और Masaledar Magic में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बर्फ़ी बनानी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ले लूँगी एक बड़ा सा बाउल, इसमें निकालेंगे हम मिल्क पाउडर। जितनी भी आप बर्फ़ी बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आपको मिल्क पाउडर लेना है। तो यहाँ मैं लगभग एक किलो के करीब में बर्फ़ी बनाऊँगी, तो मैं लूँगी दो कप यहाँ पर मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। इस तरह से दो कप मिल्क पाउडर ले लिया है। उसके बाद लिया है मैंने आधा कप देसी घी और थोड़ा-थोड़ा इस तरह से घी डालूँगी और हाथों से मिल्क पाउडर में अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इस तरह से घी को मिल्क पाउडर में मिक्स करने से जब हम बर्फ़ी बनाएंगे, हम गैस चलाकर मतलब जब बर्फ़ी बनाएंगे तो मिल्क पाउडर में इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे, यानी एक बहुत सी होती है ना बर्फ़ी जिसमें गुठलियाँ रह जाती हैं, तो इस तरह से घी को मिक्स कर लेने से उसमें गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। मतलब जैसे दो कप हमारा मिल्क पाउडर था तो आधा कप घी लेना है। इसी तरह से अगर आप क्वांटिटी बढ़ाना चाहते हैं तो घी की मात्रा भी बढ़ा दें, और अगर घटाना चाहते हैं मिल्क पाउडर की क्वांटिटी तो आप घी की मात्रा भी घटा सकते हैं। इस तरह से हो जाने के बाद एक कढ़ाई रख दी है गैस पे, उसमें डाली है मैंने एक कप शुगर यानी चीनी और आधा कप पानी। मतलब जैसे दो कप मिल्क पाउडर है तो उससे आधा यानी एक कप मैंने यहाँ पर चीनी ली है और चीनी का भी आधा यानी आधा कप यहाँ पर लिया है मैंने पानी। उसके बाद इसमें चार से पाँच इलायची को इस तरह से तोड़ कर डाल दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। और चाशनी को हमें उबाल लेना है। जब तक हमारी चीनी नहीं घुलती है चाशनी की, इसे चलाते रहना है, नहीं तो आपकी चीनी ये तले में यानी कढ़ाई के तले में चिपक जाएगी। इस तरह से हम यहाँ पर तैयार करेंगे एक तार की चाशनी। लगभग दस मिनट का टाइम लगता है। और चेक करने के लिए आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। देखो, अगर आप इस तरह से चेक करेंगे तो एक तार सा खिंचता है। जब ये एक तार सा बनने लग जाए चाशनी में तो आपकी चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। इसी स्टेज पर कर देंगे गैस को बिल्कुल लो और उसके बाद ले लेना है मिल्क पाउडर। इस तरह से मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर ले लिया है और सारे मिल्क पाउडर को इस चाशनी में हमें निकाल लेना है। इस तरह से इस तरह से चाशनी में डालने के बाद इसे चाशनी में हमें चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। और लगभग पाँच मिनट का टाइम लगता है इसको पकने में। मतलब आपको मिल्क पाउडर चाशनी में डालने के बाद इसे लगातार चलाते रहना है, नहीं तो आपका मिल्क पाउडर तले में चिपक जाएगा। इस तरह का बैटर हो जाने के बाद एक ट्रे में घी लगा लिया है मैंने और इस तरह से सारे बैटर को निकाल लूँगी एक ट्रे में। आप चाहें तो किसी थाली वगैरह में भी निकाल सकते हैं, मतलब या तो आप बटर पेपर लगा लें नीचे या फिर आप घी लगा सकते हैं। तो इस तरह से सारे बैटर को निकाल लिया है इसमें। अभी ये बैटर जो है गर्म है इसलिए आपको थोड़ा पतला लग रहा है। जैसे जैसे ये सेट होगा ना, ये अपने आप ही सख्त हो जाएगा। तो इस तरह से इसे आठ से दस घंटे के लिए छोड़ देना है। लेकिन छोड़ने से पहले ऊपर डाल रही हूँ मैं थोड़े से इसमें ड्राई फ्रूट्स। आप ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो यहाँ मैंने थोड़े काजू और पिस्ते यहाँ पर डाल दिए हैं। उसके बाद इसे छोड़ देते हैं आठ दस घंटे के लिए और आठ दस घंटे के बाद ये लीजिए हमारा यहाँ पर ये बिल्कुल सेट हो गया है, मतलब पीस कटने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो एक चाकू की हेल्प से अपने अकॉर्डिंग छोटे या बड़े आप पीस यहाँ पर कट कर सकते हैं। और कट करने से ही आपको लग रहा होगा कि हमारी जो बर्फ़ी है वो कितनी सॉफ्ट यहाँ पर बनी है, कितनी आसानी से ये कट हो रही हैं। तो इसी तरह से सारी बर्फ़ियों को कर लूँगी कट और इन्हें निकाल लेते हैं। निकालने के लिए आप इस तरह से बर्फ़ी के नीचे जैसे चाकू लगाएंगे तो ये आसानी से सारे पीसेस छूट जाएंगे इस तरह से। ये देखिए, तो इसी तरह से सारे पीसेस निकाल लूँगी मैं। ये लीजिए, सारे पीसेस मैंने यहाँ पर निकाल लिए हैं। बिल्कुल हलवाई स्टाइल हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई हैं। आप पास से देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल हलवाई जैसी हमारी बर्फ़ी बनकर तैयार हो गई हैं। इस दीपावली आप भी इस तरह से अपने घर पर बर्फ़ियाँ बनाकर देखिए, कोई भी बता नहीं पाएगा कि इन बर्फ़ियों को आपने इतने आसान तरीके से घर पर बनाकर तैयार करा है। देखने में बिल्कुल ऐसी लग रही हैं जैसे कि हलवाई लोग बनाते हैं या दीपावली पर आप बहुत सारे पैसों में ख़रीद कर लेकर आते हैं। तो इसे निकाल लूँगी एक मिठाई के डिब्बे में ताकि ये देखने में बिल्कुल ऐसी लगे कि ये हलवाई की ही बनाई हुई हैं, यानी हम दुकान से ही इन्हें ख़रीद कर लेकर आए हैं। तो फ्रेंड्स चलिए आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मैं वीडियो को एंड करूं उससे पहले आप लोगों से निवेदन है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।